दोस्तो हमारे प्रित्वी पर बहुंस सारी ऐसी जगह है जो कि काफी जादा रहस्य मही है इन जगह के रहस्यों को अभी तक विज्ञान भी नहीं सुल जा पाया है ऐसे ही रहस्य मही और अद्बुच जगह हमारे 36 गड़ में भी इस्तित है जिसके बारे में अभी तक कोई भी नहीं जान पाया है कि वहाँ कौन सी शक्ति काम करती है यह बात किसी को नहीं पता है इनी जगहों के बारे में जानने के लिए इस वीडियो को आप लोग पुरा जरूर देखना दोस्तों इस गुफा में रंग भी रंगी मचलिया पाई जाती है अगर आप लोग इसे गुफा से निकालोगे तो यह तुरंद मर जाएगी और यह बात अभी तक कोई भी नहीं बता पाया है कि ऐसा क्यों होता है यह गुफा 36 दर के बस्तर जिला में कांकेर घाटी राष्ट उध्यान में इस्थित है यह भारत का सबसे गहरी गुफा मानी जाती है जो की 60 से 120 फिट गहरी है इस गुफा की तुलना विश्यो की सबसे लंबी गुफा जो की अमेरिका में इस्थित है उस गुफा से की जाती है इस गुफा की खोज साल 1950 के दशक में भुगोल के प्रोफिसर डॉक्टर शंकर तिवारी ने कुछ इस्थाने आदिवासियों की मदद से की थी और इस गुफा के रहस्यों के बारे में अभी तक कोई नहीं बता पाया है वह रंग मिलंगी अंधी मचलिया गुफा से बाहर आने के बाद क्यों मर जाती है 36 गड़ के जांजगीर जीले में एक गाउ है पिथोरा इस गाउ में बहुंस सारे साब बिच्छू पाया जाते हैं और यहां यह साब बिच्छू किसी को भी नहीं काटते हैं यह गाउ 36 गड़ में इसलिए प्रसिद्ध है क्योंकि जिस भी व्यक्ति को साब ने काट लिया होता है उसे इस गाउ में लाया जाता है और इस गाउ के मंदिर की मिट्टी उसे खिलाई जाती है उसके बाद वह बिलकुल ठीक हो जाता है यह गाउ डिसकवरी चैनल पर भी दिखाई दे चुका है 37 गड़ के सबसे रहसे मई और प्रसिद्ध जगा है मैन पाट जो की अंबिकापुर में इस्थित है 37 की मैन पाट को यहां की शिमला भी कहा जाता है मैन पाट की ऐसी जमीन इस्थित है जिसके उपर उचलने पर इस्पंच की तरह दिखाई देता है जिसे कुदने पर जमीन दपती है और फिर वापस पहले जैसी हो जाती है इस जगह पर आप लोगों को बोड में लिखा दिखाई देगा कि यह एक अजूबा है यहां धर्ती हिलती है आप भी कुद कर धर्ती को हिलाने का आनंद उठा सकते है इस जमीन के बारे में साइंटिस्ट का कहना है कि इस जमीन के नीचे प्रिथवी के अंतरिक दबाव पोरी स्पेस में पानी भरा हुआ है जिसकी वजह से दलदली और स्पंजी लगती है तो दोस्तों यह थे हमारी 36 गड़के कुछ ऐसे अद्भूत और रहस्यमई जगह तो आप लोग के जगह पसंद आये तो वीडियो को लाइक जरूर करना और हमारी चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करना